आज हम पढ़ा हुआ वचन यही है। कौन सा वचन है? पहले कुरिन्थियों का पत्री ग्यारह का तेईस से लेकर, खास करके इक्कीस से लेकर पढ़ा है, लेकिन तेईस से लेकर जब हम पढ़ते हैं प्रभु भोज का सेवकाई को लेके प्रभु का दास पवित्र आत्मा में भर के कलीसिया से वाणी दिया है। <clears throat> आज कोटला कलीसिया से, कुरिन्थिया कलीसिया से बात किया हुआ परमेश्वर बात करते हैं कि हम आज पाने वाला ये सेवकाई पास्टर राजशेखरन का नहीं, Trinity Church of God का नहीं, कोई संस्था का नहीं, लेकिन वहाँ पर साफ लिखा हुआ है, मैं कहाँ से पाया है? प्रभु से पाया हुआ सेवकाई है। हमारा सामने प्रभु का मेष में दो चीज रखा हुआ है। समाज में प्रभु भोज में हम बांटने वाला चीजों के लेके अलग-अलग गलत बातें हम लोग फैलाते हैं, इसलिए मैं हमारा कलीसिया के अंदर एक क्लियर करके बार-बार बताते हैं। कल भी एक भाई बताया, जब उन्होंने पहले बार इस चर्च में आ गया, ये प्रभु का मेष देखा, उन्होंने वो सोचने लगा यहाँ पर दारू रखा हुआ है, दारू वो लोग वाइन बांटते हैं, क्योंकि उनको नहीं पता था, क्योंकि वो बाहर से सुना हुआ चीज यहाँ आने के बाद देखने का समय सोचने लगा इसे होगा। बाद में वो भाई कल रात मेरे से बोल रहा था, हम प्रभु भोज का सेवकाई का ये सारे चीज़ तैयार करने का समय एक दिन पास्टर इस विषय को लेके जब क्लियरली बात किया, तब मुझे समझ में आ गया इसके अंदर जैसे लोग बताने वाला कोई गलत चीज़ नहीं है, ये जरूर प्रभु का मेष है, इसमें कोई दारू ऐसे कोई चीज़ नहीं है, अंगूर का रस वो लोग प्रभु का खून को दर्शाने के लिए देते हैं। आमीन। <clears throat> शायद आज वो भाई जैसा सुना हुआ, सोचा हुआ, सोचने वाला लोग अभी भी शायद बैठा होगा, लेकिन आपका क्लियरेंस के लिए मैं बताता हूँ, यहाँ पर प्रभु का मेष में दो चीज रखा हुआ है। नंबर वन, प्रभु का देह को दर्शाने वाला रोटी का टुकड़ा, रोटी रखा हुआ है। नंबर टू, यीशु मसीह का पवित्र खून को दर्शाने वाला अंगूर का रस।
यहाँ पर छोटे छोटे कुपी में हम भर दिया है। ये विशेष करके प्रभु भोज का सेवकाई के लिए, कलीसिया का सेवकाई के लिए उस पवित्रताई में बनाया हुआ अंगूर का जूस है। आमेन। शैतान हमेशा झूठ बोलने वाला शक्ति है, सच्चाई को झूठ में बदलते हैं। सचमुच में अंगूर का जूस प्रभु यीशु और यहूदी लोगों का बीच में चलता था। बाद में पूरा दुनिया में वाइन का रूप में दारू डाल के वाइन का नाम में अलग अलग इंटॉक्सिकेटेड चीज़ डाल के पूरा दुनिया में दारू का दुकान में लोग बांटते हैं। वो दारू है, बाहर लिखा हुआ चीज़ प्रभु का वचन का हिसाब से देखे तो हम सबको पता है अंगूर का जूस थोड़ा समय रखने के बाद वो वाइन बन जाते हैं, लेकिन उस तरीका का वाइन नहीं, इंटॉक्सिकेटेड कोई चीज़ यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर सादा, जैसे आप लोग ट्रोपिकाना का, रियल का अलग-अलग जूस आप खरीदेते हैं, फ्रूटी खरीदेते हैं, नहीं तो ऐसे रॉ फ्रूट्स आप खरीद के जूस बनाते हैं, ऐसे खाते हैं, वो जूस है यहाँ पर रखा हुआ चीज़। लेकिन इसके अंदर एक महत्वपूर्ण चीज़ छुपा हुआ है, वो चीज़ यही है, यीशु मसीह को दिखाने से पहले, यीशु मसीह देखो क्रूस में चढ़ने से पहले रात में पेसा नाम से एक बहुत बड़ा महोत्सव यहूदी लोगों का बीच में चलने का समय, यीशु मसीह का शिष्य लोग सब यहूदी बैकग्राउंड से आने का कारण वो लोग ये यहूदी पेसा वो लोग त्योहार का रूप में मनाने का बीच में यीशु एक रोटी अपना हाथ में ले लिया, तोड़ दिया, शिष्य लोगों का हाथ में दे दिया, बताया ये रोटी साधारण रोटी नहीं है, ये मेरा देह है, मेरा स्मरण के लिए इसमें से भाग ले लीजिए। इसका मतलब एक गेहूँ चक्की में जाकर आटा बनकर उसके बाद चूड़ा में जाके हमारा शरीर को ताकत देने वाला एक रोटी जैसे बनते हैं, वैसे खुदावंद यीशु मसीह स्वर्ग का प्रभु के पास प्रभु संभाल कर रखा हुआ एक स्वर्गीय गेहूँ था। जब समय पूरा हुआ, गलातियों का चार चार में हम पढ़ते हैं, जब समय पूरा हुआ वो स्वर्गीय गेहूँ इस पृथ्वी में आ गया है। आमेन। पीलातुस का घर से लेकर, आमेन, गतसमना से लेकर गोलगोथा पहाड़ तक हमारे लिए ये गेहूँ तोड़ा गया है, टूट गया है। हमारे लिए पीस कर एक जीवन का रोटी क्रूस में परमेश्वर पिता का क्रोध अग्नि में एक जीवन देने वाला जीवन का रोटी बन गया है। आमेन। <clears throat> ऐसे यीशु मसीह हम सबके लिए अपना शरीर कुर्बान के लिए दिया है। यीशु मसीह का शरीर में उनतालीस बार कोड़ा मारा है। यीशु मसीह का शरीर से उनका आखिरी बूंद खून तक हम सबके लिए उन्होंने बहाया है। देखने का समय एक मनुष्य नहीं लगते हैं, उस तरीका में यीशु मसीह विरूप हो गया है। एक मांस का टुकड़ा जैसा क्रूस पर यीशु मसीह टांगा गया है। यीशु मसीह अपना शरीर हम सबके लिए, हमारा पाप से उद्धार देने के लिए बलिदान देने का एक स्मरण का सेवकाई है, प्रभु का मेज का सेवकाई। आमेन। आज ये रोटी का टुकड़ा जब आप देखते हैं, लेते हैं, खाते हैं, समझना यीशु मसीह मेरे लिए जीवन का रोटी बन गया है। मुझे जीवन देने के लिए, अनंत जीवन देने के लिए, मुझे स्वर्गीय वासी बनाने का योग्य बनाने के लिए यीशु मसीह का शरीर तोड़ा गया है। यीशु मसीह का शरीर से जितना भी खून बहाया है, जितना भी देखो यीशु मसीह का शरीर में चोट पहुँचा है, सब आपका चंगाई के लिए हुआ है। इसलिए यीशु मसीह क्रूस पर बलिदान होने का कारण आपका पाप का परिहार हो चुका है, आपका रोगों का शिफा हो चुका है, आपका श्राप खत्म हो चुका है, आपका विरोधी शैतान पराजित हो गया है। आमेन। इसलिए यीशु मसीह का शरीर को स्मरण करते हुए आज इस कटोरा, सॉरी, इस मेज से रोटी लेना है। दूसरा एक चीज यहाँ पर रखा हुआ है, अंगूर का रस।
ये यीशु मसीह का खून को दर्शाते हैं। यीशु मसीह का आखिरी बूंद लहू तक हम सबके लिए बहाया है। आमीन। यीशु मसीह का लहू के द्वारा हमारा पाप से हमें मोचन मिलते हैं, हमारा पाप धोया जाते हैं, क्योंकि वचन कहते हैं सब लोग पाप किया है। सभा उपदेशक पुस्तक सात का बीस में लिखा हुआ है, रोमियो का पुत्री पत्री तीन का तेईस में लिखा हुआ है, पहले कुरिन्थियों का रोमियो का पत्र सॉरी रोमियो का पत्री पाँच का बारह में लिखा हुआ है, हम सब पाप किया है। एक मनुष्य के द्वारा पूरा मानव जाति पापी बन गया है। आमीन। इसलिए यीशु मसीह हमारा बदले में आकर हमारा पाप का सजा मृत्यु अपने ऊपर ले लिया है। दूसरा कुरिन्थियों का पत्री पांच का इक्कीस में हम पढ़ते हैं, हमारा बदले में यीशु हमारा पाप अपने ऊपर ले लिया है। यीशु में एक पाप भी नहीं था। यीशु मसीह जैसा इस दुनिया में कोई तुल्य नहीं है। क्यों? यीशु मसीह जैसा निष्पाप मानव चरित्र में कोई नहीं है। आमीन। अनेक लोग अनेक लोगों के लिए कष्ट सहन किया होगा, बहुत कुछ किया होगा, कुर्बान हो गया होगा, बहुत कुछ सहन किया होगा, लेकिन बिना पाप इस दुनिया में आके मानव जाति के लिए अपना जीवन दिया हुआ कोई है क्या? पापी पापी के लिए मरने से कोई फायदा नहीं। एक दलदल की कीचड़ में नहीं तो एक कुआं में डूबने वाला दो व्यक्ति आपस में बचाने के लिए कोशिश करे तो बच जाएगा क्या? दोनों पानी में हैं, दोनों दलदल की कीचड़ में हैं, वो एक दूसरा से पकड़ने से बचाने के लिए कोशिश करने से वो ज़्यादा नीचे डूबते रहेंगे। इसलिए पापी पापी को नहीं बचा सकते हैं। इसलिए बिना पाप कोई बाहर से आना पड़ेगा। जो व्यक्ति कुआं के ऊपर, पानी के ऊपर, दलदल के किसके ऊपर अधिकार पाया हुआ है, इसके ऊपर जीत पाया है, इसके ऊपर पूरा अधिकार रखते हैं, वो व्यक्ति आके बचा सकते हैं। इसलिए यीशु स्वर्ग से आया है। आमीन। बाइबल में साफ कहते हैं, इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति मनुष्य को बचाने के लिए स्वर्ग से नहीं आया। अगर समाज में लोगों को बचाने के लिए कोई आया होगा, सामूहिक बहुत अच्छे अच्छे कार्य किया हुआ लोग हमारा समाज में हैं, लेकिन सब लोग पृथ्वी से आया। लेकिन बाइबल साफ कहते हैं, यूहन्ना तीस तीन सॉरी छः अड़तीस में लिखा हुआ है, यीशु स्वर्ग से उतर के आया। आमेन। और प्रेरितों का पुस्तक दो का ग्यारह में लिखा हुआ है, लूका का सुसमाचार चौबीस का इक्यावन में लिखा हुआ है, यीशु स्वर्ग से आया, उसके बाद स्वर्ग में चले गया है। हालेलुया। और लिखा हुआ है अभी यीशु स्वर्ग में है, वो स्वर्ग से उतर के आने वाला है। पहले थिस्सलुनीकियों का पत्री चार का सोलह में और फिलिप्पियों का पत्री तीन का बीस में, हर जगह में लिखा हुआ है यीशु आगे स्वर्ग से उतर के आएँगे। आज से दो हज़ार साल पहले स्वर्ग से उतर के आया, उसके बाद साढ़े तैंतीस साल के बाद हम सब के लिए कुर्बान होने के बाद यीशु मसीह जी उड़ा है, वो स्वर्गारोहण किया है, अभी स्वर्ग में विराजमान है। शारीरिक तौर से यीशु स्वर्ग में विराजमान है, लेकिन आत्मिक तौर से कलीसिया में हमारा दिल में विराजमान यीशु मसीह है। ये यीशु मसीह दोबारा एक दिन आएँगे, स्वर्ग से उतर के आएँगे। हालेलुया। ऐसा स्वर्ग से आया हुआ कोई उद्धार करता है क्या मानव चरित्र में? बिना पाप मानव जाति को बचाने के लिए आया हुआ कोई निष्पाप उद्धार करता है क्या मानव चरित्र में? उत्तर यही है, कोई नहीं, केवल यीशु मसीह है। हालेलुया, आमेन। पापी लोगों का बदले में हमारा पाप का कारण कुर्बान हुआ कोई मानव चरित्र में है क्या? कोई नहीं। दूसरा कुरिन्थियों का पत्री पांच का इक्कीस साफ कहते हैं, पढ़िए पांच का इक्कीस। दूसरा कुरिन्थियों का पुस्तक पांच का इक्कीस।
जो पाप से अज्ञात था उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिकता बन जाएँ।
आमेन। यीशु मसीह में पाप नहीं था, वो पापी नहीं था, लेकिन पापी मनुष्य के लिए हम सबका पाप का कारण यीशु पापी जैसा बन गया है। हमारा पाप अपने ऊपर ले लिया, अपना धार्मिकता हमारा जीवन में दे दिया है। इसलिए यीशु मसीह का कुर्बान के द्वारा हम सब अभी धर्मी बन गया है। हालेलुया। कितना लोग विश्वास करते हैं यीशु मेरे लिए मरा है। इसलिए हर एक पापी को अभी स्वर्ग में जाने का वक्त है, अवसर है, आपका सामने मौका है।
आप केवल एक ही काम करना, आपको धोया हुआ, आपका पाप का परिहार क्रूस पर पूरा किया हुआ, आपके लिए बलिदान हुआ, आपका जगह में पापी जैसा पाप का सजा मृत्यु सहन किया हुआ यीशु मसीह को अपना जीवन में बुलाइए। यीशु मसीह में विश्वास कीजिए। यीशु मसीह मेरा उद्धार करता करके विश्वास करने के बाद मुंह से अंगीकार कीजिए। आगे यीशु मसीह के लिए अपना जीवन सौंप कर यीशु मसीह का एक बेटा बेटी बनकर शिष्टायु में रहने के लिए आप समर्पण कीजिए। जरूर जरूर एक दिन यीशु मसीह के साथ स्वर्ग में आप युगानुयुग रहेंगे। हालेलुया। हमें स्वर्ग में ले जाने के लिए, धर्मी बनाने के लिए, प्रभु का बेटा बेटी बनाने के लिए यीशु मसीह अपना खून दिया है, शरीर दिया है, जीवन दिया है, कुर्बान हुआ है। आज हम मिलकर, कलीसिया मिलकर इस बात को स्मरण करने के लिए एक कार्मिक रूप में प्रभु कलीसिया के अंदर स्थापना किया हुआ सेवकाई है, बहुत गंभीर और महत्वपूर्ण सेवकाई है। ये प्रभु भोज कितने लोग इसमें से भाग लेने के लिए रेडी हैं, तैयार हैं? सब लोग घुटने में आइए, एक सेकंड, सब लोग घुटने में आइए, आंखों को बंद रखिए, हमारा दोनों हाथों को उठाकर यीशु मसीह से बताइए, यीशु मुझे इतना प्रेम करने के लिए मेरे अंदर क्या खूबी आपने देखा है। प्रभु जी, मैं अपने आप देखे तो मैं एक पापी मनुष्य हूं, मेरे अंदर बहुत सारे गलतियां हैं, फिर भी आपने मुझे प्रेम किया है। आप मेरा जगह में मेरा पाप का सजा मृत्यु उठा लिया है। आप मेरा जगह में मारा है। यीशु, आपका प्राण देते हुए आप मुझे प्रेम किया है। इस बदले में मैं क्या दे दूं? मेरे पास कुछ भी नहीं है प्रभु। ये छोटा जिंदगी में आपका हाथ में सौंपता हूं। यीशु मेरा दिल में आइए, यीशु मेरा पापों को क्षमा कीजिए, मुझे एक और बार आपका लहू से धो लीजिए। आज तक, इस पल तक जितना भी गलतियां मैंने किया है, यीशु प्रभु जी मैं क्षमा मांगता हूं, मैं क्षमा मांगता हूं, मैं क्षमा मांगता हूं। मुझे धो लीजिए। मैं आपका मेज से भाग लेने के लिए जा रहे हैं प्रभु, आपका शरीर और खून का भाग बनने के लिए जा रहे हैं, और मुझे आशीष करे, यीशु के नाम से मांगते हैं। अभी प्रभु से प्रार्थना कीजिए, प्रभु तेरा हाथ से तोड़कर ये रोटी और आपका कटोरा से मुझे दे दीजिए। प्रभु के सामने प्रार्थना करें।